तो बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि Gobi ke parathe बनाने की रेसिपी बताएँ जो बेलते टाइम फटे ना। तो आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा, इस तरह से आप पराठे बनाएंगे एकदम परफेक्ट स्टफिंग रहेगी और आपके जो पराठे हैं खाने में बहुत ही खस्ता रहेंगे। जिसको भी आप पराठे खिलाएंगे ना, हर कोई आपकी तारीफ़ ही करेगा। और ये देखिए अंदर कितनी अच्छी मसाले की स्टफिंग है यहाँ पे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो गोभी ली है। इसका जो वेट था डंठल के साथ में एक किलो था, डंठल मैंने हटा दिए हैं। अब आपने इसकी ना कटिंग करनी है, पहले आपने इसको कद्दूकस नहीं करना है। तो ये देखिए जो फूल है, फूल को ही आपने निकालना है। मोटा जो डंठल रहता है अंदर का ना पराठे में, उसका यूज़ नहीं करना है, ठीक है। अब फूल अलग करने से क्या होता है, आप इसमें कीड़े वगैरह भी चेक कर सकते हैं, केवल गोभी के अंदर कीड़े वगैरह रहते हैं। तो इस तरह से सारी गोभी की कटिंग कर लीजिए। अब धोने का तरीका बताता हूँ, इसको आपने धोना कैसे है। एक बर्तन में पानी को बॉईल कर लीजिए, एक चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करना है और इस पानी के साथ आपने गोभी को ना धोना है यहाँ पे। तो गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और गर्म पानी में आपने गोभी को कम से कम दो से तीन मिनट डाल के छोड़ देना है। इससे क्या होता है, गोभी के अंदर ना अगर कीड़े वगैरह भी हों वो पानी के ऊपर आ जाते हैं। तो इस तरह से गोभी को धो लेना है, कम से कम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। इसके बाद आपने गोभी का पानी हटा देना है और इसको छान लेना है। अभी देखिए गोभी को मैंने छान लिया है, अच्छी तरह से इसका पानी था निकल चुका है। अब कद्दूकस कर लीजिए। तो कद्दूकस की मोटी वाली साइड से आपने इसको कद्दूकस करना है। मोटी वाली साइड से कद्दूकस करने से गोभी के जो चंक्स हैं बने रहते हैं। गोभी के नीचे हल्का सा डंठल अगर बच जाए तो उसको आप निकाल दीजिए। ये देखिए इस तरह से ही सारी की सारी गोभी आपने कद्दूकस कर लेनी है। अब अगला स्टेप जो मेन स्टेप है, यहाँ पे आपने गोभी में ना नमक डालना है। तो एक छोटा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड कर देना है और नमक के साथ गोभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इससे क्या होगा, गोभी के अंदर जितना पानी होता है ना वो निकल जाता है। तो कम से कम पाँच मिनट तक गोभी को ऐसे ही छोड़ देना है। देखिए पाँच मिनट देखेंगे गोभी के अंदर जो पानी है वो निकलना शुरू हो चुका है। इसके बाद आपने कपड़ा लेना है, कोई भी सूती या कॉटन का कपड़ा ले लीजिए। इसमें थोड़ी थोड़ी आपने गोभी डालनी है और गोभी के अंदर जितना भी पानी है ना उसको अच्छी तरह से निचोड़ना है। आप क्या करते हैं, गोभी में नमक डाल देते हैं, पराठे बनाना शुरू करते हैं। तो जब पराठे बेलते हैं ना उसके अंदर से पानी निकलता है, आपके पराठे ना फट जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, इस तरह से इसका जो पानी है इसको आपने निचोड़ लेना है। इस पानी को फेंकना नहीं है, इसका यूज़ आप आटा गूंदने में कर सकते हैं। तो ये देखिए सारी की सारी गोभी जो है उसका पानी मैंने निकाल दिया है और नमक डालने से गोभी जो है ना सॉफ्ट भी हो जाती है, इसको ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। अब हम यहाँ पे डो लगा लेते हैं, मसाला हम बाद में बनाएंगे, पहले डो तैयार करना है। तो यहाँ पे आपने एक बड़ा सा बाउल लेना है या परात ले लीजिए, उसमें ना दो cup आटा ऐड करना है। गेहूं के आटे का यूज़ किया है, इसमें कोई भी मैदा या सूजी वगैरह नहीं डालनी है। दो चम्मच आप इसमें बेसन ऐड कर दीजिए, बेसन नहीं है स्किप कर सकते हैं, बट बेसन से अच्छा टेस्ट आता है पराठों में।
एक छोटा चम्मच chilli flakes ऐड कीजिए। थोड़ी सी आपने कसूरी मेथी ऐड करनी है। आपका जो डो है ना, उसमें भी अगर नमक मिर्ची वगैरह रहेगी, आपके परांठों का जो टेस्ट है ना, वो डबल हो जाता है यहाँ पे। जो पानी रखा था मैंने यहाँ पे देखिए, पूरे का पूरा पानी डाल दिया है। नमक तो नहीं डाला है क्योंकि हमने गोभी में नमक डाला था तो इस पानी के अंदर ऑलरेडी नमक रहेगा, ठीक है। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा आप आटे को ना मिक्स कर लीजिए पानी के साथ में। जो सूखा आटा बचेगा उसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कीजिए, उसको भी आपने इकट्ठा कर लेना है। तो जब भी परांठे बनाने के लिए डो लगाते हैं, थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाइएगा, ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है। नहीं तो जब हम परांठों को बेलते हैं उस टाइम ज़्यादा जोर लगता है परांठे बेलने में और परांठे वैसे भी फट जाते हैं। तो इस तरह से देखिए अच्छी तरह से आटे को अपने दो से तीन मिनट तक गूंद लेना है। हल्का सा ऊपर ऑयल लगा दीजिए। इसको अपने ना कम से कम दस से पंद्रह मिनट का रेस्ट देना है। इतनी देर में आपका डो सेट हो जाएगा। मसाला बना लेते हैं। एक प्याज, थोड़ा धनिया, अदरक और हरी मिर्च ली है। जो प्याज है इसको आपने बारीक काटना है। जो लोग प्याज नहीं खाते हैं वो स्किप कर सकते हैं यहाँ पे। इस तरह से कट लगा लीजिए। दूसरी साइड में कट लगाने हैं, वन बाई टू कीजिए। जितना बारीक काटना चाहें उतना बारीक इस तरह से आप काट सकते हैं प्याज को। लास्ट का हिस्सा बच जाए उसमें दो कट लगा के इस तरह से कटिंग कर लीजिए। तो क्या देखिए प्याज को मैंने काट लिया है और जो अदरक है इसका छिलका आपने उतार देना है। अदरक को आपने थोड़ा सा स्लाइस काटना है, ये देखिए, और इसके बाद इसको जूलियन काट लीजिए, इकट्ठा करके पकड़ना है। इस तरह से आप इसको चॉप कर सकते हैं। थोड़ा सा अदरक डालेंगे परांठों में टेस्ट देखिएगा कितना अच्छा टेस्ट आएगा। हरी मिर्च को भी आपने चॉप करना है, बच्चों के लिए बना रहे हैं, मिर्च का यूज़ आप यहाँ पे कम कर सकते हैं। तो हरी मिर्च भी काट ली है, धनिया को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और धोने के बाद आप इसको भी काट लीजिए। तो ये देखिए सब्जी की कटिंग भी हो चुकी है। अब इसके बाद आपने कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। आप चाहें प्याज का पानी निचोड़ भी सकते हैं, जैसे हमने गोभी का पानी निकाला था। हरा धनिया ऐड कर देते हैं इसमें, अदरक और मिर्च भी आपने इसमें ऐड कर देनी है। अब आपने इसमें ना मसाले ऐड करने हैं। तो मसाले में क्या डालना है, भुना और जीरा पाउडर ऐड करना है आधा चम्मच, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करना आपने इसमें, आधा चम्मच आप इसमें अजवाइन ऐड कीजिए, थोड़ी सी आपने इसमें कसूरी मेथी ऐड करनी है। कसूरी मेथी को हल्का सा रोस्ट करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा garam masala powder, बिल्कुल थोड़ा सा, और आधा चम्मच आप इसमें चाट मसाला या फिर amchur power ऐड कीजिए इकट्ठा करने के लिए। यहाँ पे आपने नमक नहीं ऐड करना है क्योंकि हमने गोभी में उस टाइम में एक चम्मच नमक ऐड कर दिया था, तो गोभी के अंदर तक नमक अच्छा टेस्ट आ चुका है। तो मसाला तैयार हो चुका है और पंद्रह मिनट के बाद देखिए हमारा जो डो है वो भी अच्छे से सेट हो चुका है। इसको हल्का सा अपना गूंद लीजिए ताकि इसमें जो थोड़े बहुत क्रैक्स दिख रहे हैं ना वो भी खत्म हो जाएं। तो एक से डेढ़ मिनट तक आपने आटे को फिर से गूंद लेना है और इसके बाद आपने इसके ना पेड़े बना लेने हैं। तो जब भी आप पेड़े बनाए ना, चार से पाँच पेड़े इकट्ठे करके बना लेने हैं। उससे क्या होता है, आपका जो पेड़ा है वो सॉफ्ट हो जाता है। जब परांठे बेलते हैं ना आपको कोई दिक्कत नहीं आती है परांठे बेलने में। इसका हल्का सा सूखा आटा डस्ट करेंगे, इस तरह से इसका रोल बना लीजिए। और यहाँ पे आपने जो पेड़े बनाने हैं थोड़े से बड़े साइज़ के, रोटी का पेड़ा होता है ना उससे थोड़े बड़े पेड़े बनाने हैं।
पेड़े को अच्छी तरह से राउंड कर लीजिए इस तरह से। जब आप पेड़ा बनाएंगे इसको इस तरह से देखिए दबा देना है और दबा के इसको कम से कम दो से तीन मिनट का रेस्ट देना है। और पेड़े के ऊपर हल्का सा आपने ऑयल लगा देना है ताकि पेड़ा जो है ऊपर से सूखे ना। तीन से चार मिनट के बाद इसके परांठे बना सकते हैं। हल्का सा सूखा आटा लगाना है और इस तरह से देखिए पेड़े को थोड़ा सा बेल लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं, साइडें जो होती है इसकी पतली रखनी है आपने। हाथों में घुमा के भी इसको पतला कर सकते हैं इस तरह से। देखिए सेंटर से आपकी जो रोटी है ना थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए ताकि बेलते टाइम ऊपर से फटे ना। और के देखिए अच्छी खासी स्टफिंग आप इसमें कर सकते हैं। इस तरह से मसाले को अंदर बंद कर दीजिए और अच्छे से आपने ना बंद करना है इसको ताकि जो मसाला है वो बाहर ना निकले बेलते टाइम है। इसके बाद आपने पेड़े को फिर से राउंड कर लेना है, बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से राउंड करना है। तो क्या देखिए मसाला अच्छे से इसके अंदर बंद हो चुका है। तो इसी तरह से तीन से चार परांठे ना पहले स्टफ़ कर लीजिए और इस तरह से दबाना है आपने देखिए ताकि मसाला चारों तरफ फैल जाए। फिर सूखा आटा लगाना है आपने इसके ऊपर और इसके बाद आपने इसको बेलना है। अब बार बार सूखा आटा तो लगाते हैं ताकि जब हम परांठे को बेलें वो टेबल से न चिपके। तो क्या देखिए सूखा आटा लगा लिया है। इस तरह से आप इसको बेल लीजिए। पतला परांठा बनाएंगे खाने में खस्ता बनेगा, मोटा परांठा बनाएंगे तो वो सॉफ्ट रह जाता है। तो क्या देखिए अच्छी तरह से परांठे को बेल लिया है और परांठे के अंदर से बिल्कुल भी पानी भी नहीं निकला है और हमारा जो परांठा है ना फटा भी नहीं है यहाँ पे। तो इसी तरह से सारे के सारे परांठे बना लीजिए। इसके बाद आपने इसको ना सेकना है यहाँ पे। तो गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में इसको अच्छी तरह से सेक लीजिए। ये देखिए एक से दो बार आपने इसको पलटी करना है, जैसे परांठे के बाहर से हल्का सा कलर आना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आप इसके ऊपर ऑयल, बटर या घी लगा दीजिए। मैंने यहाँ पे बटर का यूज़ किया है। और दूसरी साइड को पलटी करते हैं, दूसरी साइड भी बटर लगा लेते हैं। अब मुझे ये कंप्लेन नहीं आनी चाहिए कि हम परांठे बना रहे हैं, हमारे परांठे ना फट रहे हैं यहाँ पे। तो इस बात को आपने ज़रूर ध्यान रखना है। जब आप गोभी में ना नमक ऐड करेंगे तो बराबर नमक डाल देना है, अच्छे से पानी निकालना है और उस पानी का यूज़ आप डो में कर सकते हैं। और जब आप दोबारा मसाला बनाएंगे उसमें नमक का यूज़ नहीं करना है, उसमें चाट मसाला, amchur powder ऐड कीजिए, आपके परांठे एकदम परफेक्ट बनेंगे और इस तरह के अच्छे खस्ता भी बनेंगे। आप दही बटर अचार के साथ सर्व कीजिए। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.